Hello students, we are going to continue sets chapter. आज लास्ट लेक्चर है, हम कुछ और प्रॉपर्टीज करेंगे, फाइव प्रॉपर्टीज और करेंगे और इसके बाद हम एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। दो प्रॉपर्टीज मैंने यहाँ पर सॉल्व कर रखी हैं, जल्दी से देखिए इसको बड़े ध्यान से, और बिल्कुल सेम स्टेप्स हैं जैसा हमने पहले किया था। फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या है, ए कॉम्प्लीमेंट का अगर कॉम्प्लीमेंट लें तो आंसर क्या आता है, ए आता है। इसे Involution Law कहते हैं और ऐसा हमने करके भी देखा हुआ है, क्योंकि मैं यहाँ अगर आपको एग्जांपल से समझाऊं, मान लीजिए यूनिवर्सल सेट है हमारे पास वन टू थ्री और मान लीजिए टेन तक एलिमेंट्स हैं, और ए सेट है हमारे पास जिसमें सिर्फ थ्री एलिमेंट्स हैं, वन टू थ्री। तो देखिए ए कॉम्प्लीमेंट में क्या होंगे, ए कॉम्प्लीमेंट मतलब वन टू थ्री छोड़कर बाकी सारे होंगे, और इसका अगर मैं फर्दर कॉम्प्लीमेंट ले लूं तो क्या होगा, यानी फोर से लेकर टेन तक छोड़ के वापस, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, यू में से हमने लिखना होता है। जैसे ए का कॉम्प्लीमेंट लिया था तो ए वाले जो एलिमेंट हैं उनको छोड़ के बाकी सारे ए कॉम्प्लीमेंट में लिखे ना। अब इसका फर्दर अगर कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो इन सबको छोड़ के जो यू में बच जाता है उसे लिखना है। तो देखो ये दोबारा क्या बन गया हमारे पास, ए ही बन रहा है। तो ये हमारी वेरिफिकेशन है, इसी का थ्योरेटिकल प्रूफ हमारे बोर्ड पे हमारे सामने है। ध्यान से देखिएगा और बड़े अच्छे से समझिएगा। Same concept, let x be an arbitrary element of left side, यानी x left side को बिलोंग करेगा। यहाँ पर मेन चीज़ क्या चेंज है कि अगर x किसी चीज़ के कॉम्प्लीमेंट को बिलोंग करता है ना, तो इसका मतलब x उस चीज़ को बिलोंग नहीं करता। अब इसी चीज़ को समझो, मान लो x belong करता है a complement को, तो इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब x does not belong to A। अगर कोई वैल्यू a के कॉम्प्लीमेंट में आती है तो इसका मतलब वो a में नहीं आती, राइट। और इसी तरह से अगर कोई चीज़ इसमें आती है तो उसकी अंदर वाली वैल्यू में नहीं आती। तो ये कंसेप्ट यहाँ पर यूज किया हुआ है, इसे अच्छे से देखिए। अब देखो, अगर x a complement में नहीं आता तो फिर किस में आता है, इसका मतलब a में आता है। तो यानी कि कॉम्प्लीमेंट हटाना या लगाना, बिलोंग्स टू में अगर पहले बिलोंग टू है तो वो not belong कर देंगे, not belong है तो बिलोंग कर देंगे। जैसे यहां पर ऊपर वाला सी हटाया, not belong का सिंबल आ गया, फिर ये सी हटाया तो ये not belong छोड़ के सिंपल बिलोंग टू वाला सिंबल आ जाएगा। और टेक्निकली आप एग्जाम्पल की फॉर्म में समझें तो बिल्कुल करेक्ट है। तो देखिए लेफ्ट साइड से शुरू हुए, राइट साइड में पहुंचे, ये प्रूव हो गया। आगे देखिए A union A complement is equal to U, और ये है भी ठीक। अगर मैं किसी एक सेट ए को उसके कॉम्प्लीमेंट से यूनियन कर दूं तो यूनिवर्सल सेट कंप्लीट हो जाता है, राइट। अभी एग्जांपल की थी ना हमने, मेरे पास ए में कितने एलिमेंट्स थे, वन टू थ्री, ए कॉम्प्लीमेंट में फोर से लेकर टेन तक। तो अगर मैं ए यूनियन ए कॉम्प्लीमेंट करूंगा तो वन से लेकर टेन तक सारे हो जाएंगे, यानी कि क्या बन जाएगा, यू बन जाएगा। तो सेकंड पार्ट अब समझना देखिए कितना आसान है। लेफ्ट साइड में किया x belongs to left side, U का निशान हटाया तो और लग गया। जिनको ये कंसेप्ट क्लियर नहीं है वो प्लीज़ पिछले लेक्चर जरूर देखें। अब और as it is, A complement को हम you minus ए भी लिखते हैं, बिल्कुल ठीक, ये भी एज it is और भी एज it is. अगर x u minus ए में है तो हमने डिफरेंस ऑफ मैट्रिसेस भी पढ़ा है, सॉरी डिफरेंस ऑफ Sets भी पढ़ा है। क्या है u minus ए, कि अगर u minus ए में किसी एलिमेंट के होने का मतलब यूनिवर्सल सेट में तो है लेकिन ए वाला नहीं लिखना हमने, यानी कि x जो है u में है लेकिन a में नहीं है। तो यहाँ पर ये कहता है x belongs to a, ये कहता है x does not belong to a, तो इसलिए यहाँ से हमने क्या सेलेक्ट किया, u, कि u में तो पक्का ही है, और इधर देखो राइट साइड में u ही चाहिए, तो इसका मतलब left side is equal to right side. तो बड़े ध्यान से सिंपल सी प्रैक्टिस हम कर चुके हैं ऑलरेडी बहुत। तो दो ये पार्ट्स हैं हमारे पास, तीन पार्ट्स और आज करने वाले हैं, ध्यान से देखो। थर्ड पार्ट देखिए अब, थर्ड पार्ट लेफ्ट साइड में, अब मैं पूरा स्टेप पहला नहीं लिख रहा हूँ, बस ये देखिए x belong करेगा किसको, A intersection A complement को। इसका मतलब x belongs to A intersection की जगह पर and x belongs to A complement. अब इसका मतलब फर्दर क्या हुआ कि जी x A को बिलोंग करता है, x A complement को बिलोंग करता है, तो मतलब x does not belong to A। अब देखो ना, ये कहता है x A को बिलोंग करता है और x A को नहीं भी करता है, और बीच में ओ आर और नहीं है, एंड है। एंड का मतलब दोनों चीज़ें इकट्ठी ट्रू, जबकि इकट्ठी तो ट्रू हो ही नहीं सकती। इसका मतलब x belongs to phi, right. तो और फाई ही हमें प्रूव करना था, तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, A intersection A complement is equal to phi. तो बहुत ही सिंपल है और इस लॉ का नाम भी Complement Law बोलते हैं। चलिए फोर्थ पार्ट देखते हैं, एक और प्रॉपर्टी बहुत ही इंपॉर्टेंट, De-Morgan's Law. इंपॉर्टेंट है, पेपर में आ जाता है कई बार, state and prove De Morgan's law. ये ध्यान से समझना है आपने। ये देखिए इसके दो पार्ट्स हैं De-Morgan's Law के। De Morgan's law, A union B का कॉम्प्लीमेंट किसके इक्वल होता है, ए कॉम्प्लीमेंट, बी कॉम्प्लीमेंट तो है ही, बीच वाला साइन चेंज हो जाएगा, इंटरसेक्शन का साइन आ जाएगा। अब देखिए लेफ्ट साइड में बिलोंग करेंगे तो x belongs to A union B complement, जो मेथड हमने पढ़ा है ना उसी पे फोकस रखना आप। कॉम्प्लीमेंट का जो साइन है ऊपर, अगर ये हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, डज not belong का लग जाएगा।
देखते जाइए, बहुत आसान है। अगर x A union B complement को बिलोंग करता है तो इसका मतलब A union B को नहीं करता। अब देखो, अगर A union B को बिलोंग नहीं करता तो क्या होगा, x does not belong to A, ना तो फिर वो A में आता होगा ना ही B में आता होगा। और है भी क्या गलत इसमें, जब कोई चीज़ A और B की यूनियन में नहीं आती फिर ना तो वो A में आती ना फिर B में आती। अब अगर वो A में नहीं आती तो फिर इसका मतलब A complement में आती होगी, B में नहीं आती तो फिर B complement में आती होगी। अब एंड का निशान हटा दीजिए, एंड का निशान हटाएंगे तो इंटरसेक्शन का लग जाएगा। देखो लेफ्ट साइड से शुरू किया, राइट साइड में पहुंच गए, कोई मुश्किल नहीं है। इसका मतलब A union B complement is equal to A complement intersection B complement, बिल्कुल आसान। और इसी का सेकंड पार्ट जो De-Morgan's Law का है कि अगर यहाँ पर यू की बजाय क्या हो, इंटरसेक्शन हो, तो यहाँ पर क्या हो जाएगी, यूनियन हो जाएगी। अब देखते जाइए यहाँ पर इंटरसेक्शन, राइट। अगर कोई x belong करता है A intersection B complement को तो फिर डज नॉट बिलोंग होगा यहाँ पर। अब फर्क क्या आएगा, यहाँ पर एंड की बजाय ना और हो जाएगा। कैसे, देखो कहता है x जी ए और बी की इंटरसेक्शन में नहीं आता, यानी कि x ए और बी में कॉमन नहीं है, तो यानी कि या तो ए में नहीं है या फिर बी में नहीं है। अब या आ गया तो फिर क्या लगेगा, और लगेगा। तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, और हो जाएगा। जब और है तो और की जगह पर इंटरसेक्शन की बजाय क्या लगेगा, यू लगेगा। और फाइनली यहाँ पर यू प्रूव और लेफ्ट साइड में इंटरसेक्शन। तो बिल्कुल आसान है। और ये जब हमने इंटरसेक्शन में कन्वर्ट कर दिया तो बीच में ही हमने फिफ्थ पार्ट भी कवर कर लिया। पांच प्रॉपर्टीज हमने करी, ये लास्ट वाली इंपॉर्टेंट है जो सीधा प्रूव करनी पेपर में आ जाती है, De-Morgan's Law प्रूव करना, ठीक है। तो इन प्रॉपर्टीज को अच्छे से करना है। कल हम एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। Okay, thank you.